नमस्कार, janbhawanatimes में मैं पारिजात आपका स्वागत करता हूं। UP की योगी सरकार ने मदरसों के अनुदान को लेकर एक बड़ा फैसला किया है। इस फैसले के तहत अब प्रदेश में नए मदरसों को कोई अनुदान नहीं दिया जाएगा। 17 मई को YogiCabinet की एक बैठक में इस बात पर फैसला हुआ। 17 मई यानी कल मंगलवार को यह फैसला हुआ। इस बारे में हम बताना चाहेंगे, योगी सरकार के पिछले कार्यकाल में भी नए मदरसों को अनुदान नहीं दिया गया था। हम ये भी आपको बताना चाहेंगे कि UP में मौजूदा समय में पाँच सौ अट्ठावन मदरसों को सरकारी अनुदान दिया जा रहा है, यानी अनुदान तो दिया जा रहा है लेकिन नए मदरसों का अनुदान नहीं दिया जाएगा, क्योंकि कुछ शर्तें जो सरकार ने रखी हैं उनका उनका पालन पहले आवश्यक है। समाजवादी पार्टी की अखिलेश सरकार ने साल 2003 तक के आलिया स्तर तक के 146 मदरसों में से 100 को अनुदान दिया जा रहा था अखिलेश सरकार के समय। हालांकि साल 2017 में जब योगी सरकार आ गई तब इस सरकार ने जांच की, तब पाया गया कि कई मदरसे मानकों पर खरे नहीं उतरते, इस कारण ये फैसला लेना पड़ा। बहुत छानबीन के बाद इस निष्कर्ष पर पहुंचा गया कि ये फैसला लेना आवश्यक है, तब सरकार ने यह कदम उठाया। इससे पहले बीते महीने में योगी आदित्यनाथ सरकार ने अप्रैल के महीने में अत्याधुनिक मदरसा योजना के तहत राज्य में उत्तर प्रदेश में मदरसों की जांच के निर्देश दिए थे। उत्तर प्रदेश सरकार ने मदरसा शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण आयोजित करने का निर्णय लिया था ताकि उन्हें शिक्षण के ऑनलाइन मोड में कुशल बनाया जा सके। हम आपको बताना चाहेंगे उत्तर प्रदेश में मदरसा आधुनिकीकरण योजना से जुड़े 7000 से ज़्यादा मदरसे हैं जो इस योजना का लाभ उठा रहे हैं। दरअसल YogiCabinet के फैसले में UP सरकार ने मदरसों को अनुदान सूची से बाहर करने के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया है। ऐसे में अब किसी भी नए मदरसे को सरकारी अनुदान नहीं दिया जाएगा। नया मदरसा खोल खोला जा सकता है लेकिन अनुदान उसको नहीं मिलेगा। सभी नए मदरसों को अनुदान सूची से बाहर किया जाएगा। हालांकि पुराने मदरसों या फिर जिन मदरसों को अभी तक अनुदान मिल रहा है उनको पूर्व की भांति राशि, अनुदान की राशि दी जाती रहेगी। पुराने मतदानों की मदरसों की स्थिति में किसी तरह का कोई बदलाव नहीं किया जाएगा, उन्हें निश्चिंत रहना चाहिए, लेकिन नए मदरसों के लिए ये शर्त लागू होगी। प्रदेश में पिछली समाजवादी पार्टी ने अपने शासनकाल में अरबी फारसी मदरसों में से 2000 तक के आलिया स्तर के स्थायी मान्यता प्राप्त मदरसों को अनुदान देने का फैसला किया था। आलिया में नवीं और दसवीं स्तर की पढ़ाई होती है। समाजवादी पार्टी सरकार की नीति के तहत 100 मदरसों को अनुदान सूची में शामिल कर चुकी है, लेकिन समान मानक वाले 46 मदरसे उस दौरान छूट गए थे, जिसके बाद कुछ मदरसा संचालक अदालत की शरण में चले गए थे और उन्होंने वहां जाकर अपनी बात रखी थी। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर एक मदरसे को अनुदान सूची में शामिल भी किया गया, लेकिन साथ ही अब कैबिनेट ने पूर्व अखिलेश सरकार के फैसले को पलट दिया है। इसी वजह से योगी सरकार अपने नए निर्णय के साथ सामने आई है। ऐसे में अब योगी सरकार ने 17 मई को कैबिनेट के फैसले में समाजवादी पार्टी की उस नीति को समाप्त कर दिया जिसके माध्यम से मदरसों को सरकारी अनुदान सूची में शामिल करके अनुदान दिया जाता था। उत्तर प्रदेश सरकार ने मदरसों को अनुदान सूची से बाहर करने के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया है। अब प्रदेश में किसी भी नए मदरसे को सरकारी अनुदान नहीं दिया जाएगा, ये फाइनली घोषणा कर दी है सरकार ने उत्तर प्रदेश की। हम बताना चाहेंगे UP के मदरसों में पिछले महीने राष्ट्रगान को भी अनिवार्य किया गया था। इस आदेश के तहत राज्य के सभी मान्यता प्राप्त अनुदानित और गैर अनुदानित मदरसों में भी कक्षाएं शुरू होने से पहले शिक्षकों को और छात्र छात्राओं को राष्ट्रगान गाना अनिवार्य है। ये अनिवार्य कर दिया है योगी सरकार ने। हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि UP में मौजूदा सोलह हज़ार चार सौ इकसठ मदरसे हैं, इनमें से पाँच सौ अट्ठावन मदरसों को सरकार से अनुदान मिलता है। यानी कि सरकार मदरसों का संरक्षण कर रही है, उनका वित्त पोषण कर रही है, लेकिन वो चाहती है कि राष्ट्रगान का भी सम्मान हो। हम आपसे अगले अपडेट में बहुत जल्दी मिलते हैं, तब तक आप देखते रहिए janbhawanatimes. नमस्कार।